Okay students, so part two video में हम पढ़ने वाले हैं टू हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट। पिछली वीडियो में मैंने आपको जो है why do we need parliament पढ़ाया था, why do we need a parliament. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। फंक्शंस ऑफ पार्लियामेंट भी पूछा जा सकता है, तब भी आपको यही पॉइंट्स डिस्क्राइब करने हैं, ठीक है। नीड ऑफ पार्लियामेंट में भी आपको ये बताना है। पावर ऑफ पार्लियामेंट अगर आएगा क्वेश्चन तब भी आपको यही जो पॉइंट्स हैं यही डिस्क्राइब करने हैं। तो ये बिल्कुल पॉइंट्स में आंसर दिया हुआ है, तो आप इसको तैयार रखिएगा, कभी ना कभी एग्जाम में ये ज़रूर पूछा जाएगा, ठीक है। तो आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं that is two houses of parliament से। Two houses of parliament, basically parliament के दो हाउसेज होते हैं जो कि आपको पता भी है, जैसे लोकसभा एंड राज्यसभा। इसके अलावा एक थर्ड पार्ट ऑफ पार्लियामेंट भी होते हैं, पार्लियामेंट का एक तीसरा पार्ट भी होता है जिसको बोला जाता है प्रेसिडेंट, ठीक है। तो बेसिकली पार्लियामेंट में दो हाउसेज होते हैं, एक लोकसभा एक राज्यसभा। इसके साथ ही साथ प्रेसिडेंट भी पार्लियामेंट का ही पार्ट होते हैं। प्रेसिडेंट की जो असेंट है, मतलब लोकसभा और राज्यसभा में जो भी लॉ एंड ऑर्डर बना है उस पर किसकी हाँ की ज़रूरत होती है? प्रेसिडेंट की हाँ की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो लोकसभा कितने पार्ट्स में डिवाइडेड, सॉरी पार्लियामेंट कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है? Lok Sabha, Rajya Sabha and president. President is also a part of parliament ना। अच्छा, इसमें जो प्रेसिडेंट होते हैं ना वो लोकसभा में बैठते हैं, ठीक है, लोकसभा में बैठते हैं, ना ही राज्यसभा में बैठते हैं, बट उनकी एसेंट की ज़रूरत होती है कोई भी लॉ एंड ऑर्डर को आ, पास करने के लिए। ओके, तो ये हमने पढ़ा टू हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट कौन कौन से हैं, लोकसभा और राज्यसभा इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। अब ये जो बच्चों टू हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट होते हैं इनको हम चैम्बर भी कहते हैं और हाउसेज भी कहते हैं। अब सबसे पहले हम बात करेंगे लोकसभा की, ठीक है। लोकसभा की हम बात करने वाले हैं, इसे हाउस ऑफ पीपल बोला जाता है। लोकसभा की हम बात करें, इसको क्या बोला जाता है, जैसे मैंने आपको बताया हाउस ऑफ पीपल बोला जाता है। क्यों बोला जाता है house of people? Because direct, because इसमें जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो डायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं पीपल्स के द्वारा, लोगों के द्वारा, सिटीजन्स के द्वारा। देखो जैसे हमारे इंडिया के कॉन्टेक्स्ट की अगर हम बात करें तो 543 सीट्स होती है लोकसभा की। कितनी सीट्स होती है? 543। मतलब अगर ये इंडिया है, इंडिया के अलग अलग प्लेसेस से, अलग अलग 543 प्लेसेस से जो पर्सन सिलेक्ट होते हैं, जो पर्सन सिलेक्ट होते हैं मतलब इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शंस में ये जो जीत कर आते हैं ये सारे बैठते हैं कहाँ? लोकसभा में बैठते हैं। और कितने होते हैं ये? 543 होते हैं। तो इसीलिए इसको हाउस ऑफ पीपल बोला जाता है, हाउस ऑफ द पीपल बोला जाता है, ठीक है। समझ आया? क्योंकि 543 जो रिप्रेजेंटेटिव वहाँ बैठते हैं, लोकसभा में बैठते हैं, ठीक है, संसद भवन में बैठते हैं। संसद भवन कहाँ पर है? दिल्ली में है, ठीक है।
संसद भवन में जो लोकसभा है उसमें जो 543 पीपल बैठते हैं वो लोगों के द्वारा चुने गए होते हैं, इलेक्शंस के द्वारा चुने गए होते हैं। तो उन, इसीलिए उस हाउस का नाम क्या होता है? हाउस ऑफ पीपल होता है, जहाँ पर directly elected by the people जो लोग होते हैं वो directly elected by the people होते हैं। Exercise real power on behalf of people, लोगों की बिहाफ पर रियल एक्सरसाइज, रियल जो पावर है उसको वो एक्सरसाइज करते हैं। One of the house is usually directly elected by the people and exercise the real power on behalf of the people. The second house is usually elected indirectly. अब यहाँ हम बात कर रहे हैं, इस वाले पार्ट में हम बात कर रहे हैं किसकी? इस वाले पार्ट में हम बात करेंगे राज्यसभा की। किसकी बात करेंगे? राज्यसभा। ठीक है, अब जो दूसरे पार्ट की हम बात कर रहे हैं वो है राज्यसभा की बात कर रहे हैं। राज्यसभा में जो मेंबर्स होते हैं वो कैसे चुने जाते हैं? राज्यसभा के जो मेंबर्स होते हैं, देखो हमने लोकसभा के पढ़े कि डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव होते हैं किसके? लोगों के। यहाँ पे जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, मतलब जो राज्यसभा के जो मेंबर होते हैं वो इनडायरेक्टली इलेक्ट किए जाते हैं। इनडायरेक्टली कैसे किए जाते हैं? देखो जैसे हमारा इंडिया है, इंडिया में ट्वेंटी एट स्टेट्स हैं। हर स्टेट से आ, उनकी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग कुछ एम पीज़ डिसाइड किए गए हैं। ठीक है, कुछ एम पीज़ डिसाइड किए गए हैं, जैसे किसी स्टेट से ट्वेंटी हो सकते हैं, किसी स्टेट से टेन हो सकते हैं, किसी से फाइव हो सकते हैं। ठीक है, कि यहाँ से आपको इतने एम पीज़ इलेक्ट करके कहाँ भेजने हैं, member of member of parliament बनाना है, जिन्हें एमपी बनाना है। अब ये जो बीस, दस, पाँच मैंने आपको बताया, इनको कौन सिलेक्ट करता है? इनको सिलेक्ट करते हैं हमारे द्वारा सिलेक्ट किए गए एम एल एज़। ठीक है, चीफ मिनिस्टर इलेक्शन जब होते हैं तो हम सिलेक्ट करते हैं एम एल एज़ को, और जो ये एम एल एज़ होते हैं ये सिलेक्ट करते हैं, ये वोटिंग करते हैं एम पीज़ के लिए। किसके लिए वोटिंग करते हैं? एम पीज़ के लिए। और जो ये एम पीज़ हैं ये किसका पार्ट बनते हैं? ये पार्ट बनते हैं राज्यसभा का। इस तरह से जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं ये लोगों के द्वारा ही इनडायरेक्टली चुने जाते हैं। जो हम कॉमन पीपल हैं, हमने किसको चुना? एम एल एज़ को चुना। किनको चुना? एम एल एज़ को चुना। और एम एल एज़ ने किसको चुना? एम पीज़ को चुना। और ये एम पीज़ कहाँ पे बैठते हैं? ये जाके राज्यसभा में, राज्यसभा के मेंबर्स बनते हैं। ओके, ठीक है, इसी के साथ जो एम एल ए से जो एम पी चुने जाते हैं ये राज्यसभा में होते हैं टू फोर्टी फाइव। कितने होते हैं? टू फोर्टी फाइव, यानी कि टू फोर्टी फाइव एम पीज़ चुने जाते हैं किसके द्वारा? एम एल ए के द्वारा। और एम एल ए को किसने चुना होता है? पब्लिक ने चुना होता है। जो मैंने आपको स्टेट वाला बताया था ना बच्चों, जैसे ये राजस्थान हो गया, ये यूपी हो गया, यूपी की ही जनता एम एल एज़ को सिलेक्ट करेगी। ठीक है, ठीक है, यूपी की, जैसे यूपी में इलेक्शन हुए हैं और आपने एम एल एज़ चुन लिए हैं, चीफ मिनिस्टर इलेक्शन हुए हैं और वहाँ पे एम एल एज़ चुन लिए हैं, उन वो जो एम एल एज़ होते हैं वो किसको चूज़ करते हैं? वो करते हैं एम पीज़ को। और ये एम पीज़ जाके कहाँ बैठते हैं? राज्यसभा में, member of, as a member of parliament. तो ऐसे टोटल कितने एम पीज़ होते हैं? टू फोर्टी फाइव एम पीज़ होते हैं। आई होप आपको ये राज्यसभा और लोकसभा का जो ये क्राइटेरिया है ये समझ आया होगा। तो ये लोगों के द्वारा इनडायरेक्टली चुने जाते हैं। Okay and perform some special functions और इनके कुछ स्पेशल फंक्शंस होते हैं। The most common work for the second house is to look after the interests of various states regions and federal और फेडरल यूनिट्स अब इनका काम क्या होता है? इनका एक स्पेशल काम होता है कि ये जो वेरियस स्टेट्स हैं, इनके इंटरेस्ट की बात वहाँ करते हैं। Federal units regions and federal units की बात वहाँ करते हैं। ठीक है तो इसी के साथ ही क्या हो गया, जो राज्यसभा के जो मेंबर्स होते हैं, वो स्टेट के इंटरेस्ट की बात करते हैं नेशनल लेवल पे जाके। तो अभी हमने क्या बात सीखी, लोकसभा जो होता है उसको हाउस ऑफ़ पीपल बोला जाता है, राज्यसभा जो होता है उसे काउंसिल ऑफ़ स्टेट कहा जाता है। ठीक है, राज्यसभा को क्या कहा जाता है, काउंसिल ऑफ़ स्टेट्स। ठीक है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है काउंसिल ऑफ़ स्टेट्स ये बोला जाता है राज्यसभा को। स्टेट्स की काउंसिल है, ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होना। लोकसभा को बोला जाता है house of people, house of the people, Rajya Sabha को बोला जाता है काउंसिल ऑफ स्टेट्स। लोकसभा में जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो डायरेक्टली इलेक्ट होकर आते हैं और जो राज्यसभा में होते हैं वो इनडायरेक्टली इलेक्ट होकर आते हैं। ओके, देखिए जो चीज़ें मैंने आपको अभी बताई हैं वो यहाँ पर मैंशनड है। In our country, Parliament consists of two houses. The two houses are known as Council of States. ठीक है, Rajya Sabha, Council of States and the and the House of People, House of the People, Lok Sabha. ठीक है, जो अभी मैंने नाम आपको बताया था वही है ये। The President of India is a part of Parliament, although she is not the member of either house. किसी भी हाउस के मेंबर नहीं होते हैं प्रेसिडेंट। ठीक है, that is why all laws made in the houses come into force only after they receive the assent of the president. मतलब प्रेसिडेंट का एसेंट होना बहुत ज़रूरी है, तभी कोई जो लॉ है वो आ, मतलब रन करता है। कोई भी जो लॉ है वो एक्सरसाइज में तभी आता है जबकि उस पर प्रेसिडेंट के साइन हो, प्रेसिडेंट की हाँ हो उसमें। ठीक है, अब आपने इंडिया के इंडियन पार्लियामेंट के बारे में पिछले क्लासेस में पढ़ा है from chapter three. You know how Lok Sabha elections take place. आपको पता है कि लोकसभा इलेक्शंस कैसे होते हैं। थोड़ा सा रिकॉल करने के लिए आपको यहाँ बताया गया है what is the total number of the members, क्या टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स होते हैं, who elects the member, what is the length of the term. ठीक है, can the houses be dissolved dissolved और इज़ परमानेंट. ठीक है, तो मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगी यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स कितने होते हैं। लोकसभा में टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स होते हैं लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा में होते हैं 543 और राज्यसभा में होते हैं 233। ठीक है, प्लस इसमें 12 कौन से होते हैं, नॉमिनेटेड होते हैं by the president. Who elects the member, member को इलेक्ट कौन करता है? मेंबर को इलेक्ट करते हैं डायरेक्टली पीपल इलेक्ट करते हैं, यहाँ पर इनडायरेक्ट होता है बाय एमएलएस। ओके, अब टर्म पीरियड इनका कितने साल का होता है? इनका होता है फाइव ईयर का और इनका होता है सिक्स ईयर का। राज्यसभा में कितना होता है? सिक्स ईयर का, और लोकसभा में कितना होता है? फाइव ईयर का। अच्छा, Can the houses be dissolve और और इज़ इट परमानेंट? लोकसभा का जो हाउस है वो पाँच सालों बाद, लोकसभा जो होती है वो पाँच सालों बाद डिसॉल्व हो जाती है। मतलब जैसे अभी 2000 जैसे चौदह में इलेक्शन हुए थे तो लोकसभा बनी थी, ठीक है, लोकसभा के मेंबर्स आए थे उसमें, और 2019 में क्या हुआ, वो डिसॉल्व हो गई और फिर से नए इलेक्शन हुए। अब 2024 है, 24 में फिर से इलेक्शन होंगे, जो लोकसभा के, लोकसभा जो है फोर्स में वो क्या हो जाएगी, वो डिसॉल्व हो जाएगी और नए मेंबर्स लोकसभा में चुने जाएँगे, ठीक है। राज्यसभा में क्या होता है बच्चों, छः मतलब ये परमानेंट होता है, ठीक है, ये डिसॉल्व हो सकता है, ये परमानेंट होता है राज्यसभा। इसमें हर छः साल का इनका टाइम पीरियड होता है, पर हर दो साल में वन थर्ड जो मेंबर होते हैं वो रिटायर हो जाते हैं। तो ये इस तरह से कंटिन्यूएशन में चलता रहता है। जैसे कि छः साल का टाइम पीरियड है, तो जैसे कोई मेंबर है जो आज इलेक्ट हुआ है, ठीक है, जैसे कोई मेंबर है जो आज इलेक्ट हुआ है, इसका टाइम पीरियड कितने साल तक रहेगा, छः साल तक रहेगा। पर इससे पहले जो मेंबर इलेक्ट हुआ होगा वो मान लीजिए ये ट्वेंटी थ्री है और twenty three plus six twenty nine में इनका जो टाइम पीरियड है जाकर के ख़त्म होगा, ठीक है। बट इससे पहले जो आए होंगे, इससे पहले जो मेंबर इलेक्ट होकर आए हुए होंगे, उनका जो टाइम पीरियड है, ऐसा नहीं है कि छः साल में हर किसी जो छः साल में इलेक्शन हुए और छः साल में इलेक्ट होकर आ गए, हर दो दो साल में ना रिटायरमेंट होते रहते हैं, तो ये कभी भी डिज़ोल्व नहीं होता है, ठीक है। वन थर्ड इसमें से रिटायर होते रहते हैं, फिर उन वन थर्ड के प्लेस पे फिर से नए मेंबर्स आ जाते हैं, फिर उनका जो डेट ऑफ रिटायरमेंट होता है वो अलग हो जाता है। ओके, आई होप आपको समझ आया होगा कि एक चेंज ऐसा होता है कि आ, हर दो साल में रिफ्रेश होते रहते हैं, हर दो साल में रिफ्रेश होते रहते हैं। एक मेंबर का जो टाइम पीरियड होता है वो छः सालों तक हो सकता है, पर हर दो साल में रिफ्रेश होते रहते हैं, हर दो साल में वन थर्ड जो मेंबर्स हैं वो इसमें रिटायर होते होते रहते हैं, ठीक है। तो ये आपने एक छोटा सा बेसिकली डिफरेंस देखा है लोकसभा और राज्यसभा में। सीट्स की बात करें, लोकसभा में 543 सीट्स होती हैं, राज्यसभा में 233 प्लस 12 सीट्स होती हैं। इलेक्ट कौन करता है? Lok Sabha directly elected by the people होते हैं इसके मेंबर्स, और राज्यसभा में indirectly by the MLAs. Time की ड्यूरेशन की बात करें, लोकसभा का जो कार्यकाल होता है वो पाँच सालों तक होता है, राज्यसभा का छः साल तक होता है। अगर हाउसेस की परमानेंट होने की बात करें तो जो लोकसभा है वो हर पाँच साल में डिसॉल्व हो जाती है, राज्यसभा एक परमानेंट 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 पार्ट होता है, ठीक है, परमानेंट हाउस होता है। अच्छा, लोकसभा और राज्यसभा अगर आपने कभी टीवी में देखा हो तो लोकसभा में जो नीचे मैट होता है वो ग्रीन कलर का मैट होता है, ठीक है, और जो राज्यसभा का जो फ्लोर मैट होता है वो कैसे कलर का होता है, रेड कलर का। तो उससे भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो लोकसभा और राज्यसभा कौन से कौन से मतलब किस तरह से उनका जो सेटअप होता है वो कैसा होता है। ओके, अब बात आती है कि दोनों हाउसेस में पावरफुल कौन है। It might appear that the Rajya Sabha is more powerful for sometimes it is called upper house, upper chamber. ठीक है, जो राज्यसभा है इसको अपर चैम्बर भी बोला जाता है, तो अपर चैम्बर बोलने की वजह से हम इसको समझ सकते हैं कि ज़्यादा पावरफुल है। And the Lok Sabha is called lower chamber. Lok Sabha को क्या बोला जाता है? लोअर चैम्बर बोला जाता है। But this does not mean that Rajya Sabha is more powerful than Lok Sabha. इसका मतलब ये नहीं है कि राज्यसभा ज़्यादा पावरफुल हो जाती है, ज़्यादा पावरफुल लोकसभा ही होती है। This is just an old style of speaking, मतलब ये पहले से ऐसा चलता आ रहा है कि अपर चैम्बर और लोअर चैम्बर बोला जाता है, बट ऐसा नहीं है। और Constitution does give the Rajya Sabha some special powers over the states. हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है राज्यसभा को थोड़ी स्पेशल पावर देता है स्टेट्स के लिए, but on most matters, but उससे भी ज़्यादा मैटर्स पर लोकसभा के पास सुप्रीम पावर होती है, अ, अपनी जो पावर है उसको एक्सरसाइज करने की। इससे कहा जा सकता है कि जो लोकसभा है वो लोअर चैम्बर होते हुए भी ज़्यादा पावरफुल होता है। ठीक है, अब देखो समझते हैं कि लोकसभा के पास सुप्रीम पावर कैसे होती है। एन ऑर्डिनरी लॉ, ये पॉइंट नंबर वन है मैं जो रीड कर रही हूँ। An ordinary law needs to be pass by both the houses. कोई भी एक ऑर्डिनरी लॉ है जिसको दोनों हाउसेज में पास होना ज़रूरी होता है। But if there is difference between two houses, दोनों ही हाउसेज में अगर डिफरेंस होता है, वो नहीं कर पा रहे होते, तो क्या होता है, the final decision taken in a joint session. एक जॉइंट सेशन बुलाया जाता है जिसमें दोनों ही हाउसेज के मेंबर्स होते हैं। द हाउसेज सिट टुगेदर, ठीक है, एक साथ बैठते हैं। Because of the larger number of the members the view of the Lok Sabha is likely to prevail in such a meeting. मतलब जहाँ पर दोनों हाउसेज बैठे हैं, ठीक है, ये है लोकसभा और ये है राज्यसभा। अब आप देखेंगे क्योंकि लोकसभा के मेंबर्स ज़्यादा होते हैं तो मोस्ट ऑब्वियस सी बात है मेजॉरिटी किसकी रहेगी, लोकसभा की मेजॉरिटी रहेगी। तो लोकसभा में जो डिसीज़न लिया जाता है कहीं वही डिसीज़न, मतलब उसी को ही अग्री, अग्रीमेंट मिल जाता है, ठीक है, वही मान्य हो जाता है। तो नंबर ऑफ मेंबर्स पे भी डिपेंड करता है। आगे देखेंगे लोकसभा एक्सरसाइजेज, सेकंड जो देखना है हमें point, Lok Sabha exercises more powers in money matters. Lok Sabha जो होती है मनी मैटर्स पे इनकी ज़्यादा पावर होती है। Once the Lok Sabha passes the budget of the government, एक बार लोकसभा ने कोई बजट पास कर दिया है और एनी मनी रिलेटेड लॉ, कोई भी मनी से रिलेटेड लॉ की पावर किसके पास है, लोकसभा के पास है, पहली बात तो, ठीक है। मनी रिलेटेड मैटर पे लॉ बनाने की पावर किसके पास है, लोकसभा के पास है। अब लोकसभा ने कोई भी लॉ बना दिया है इस पे, the Rajya Sabha can not reject it, Rajya Sabha इसको बिल्कुल भी रिजेक्ट नहीं कर सकते। The Rajya Sabha can delay it only by fourteen days और सजेस्ट चेंजेस इन इट। लोकसभा ने, ठीक है, लॉ पास कर दिया, वो किसके पास गया, राज्यसभा के पास गया। राज्यसभा क्या करती है, इसको फोर्टीन डेज तक डिले तो कर सकती है बट इसको बिल्कुल भी रिजेक्ट नहीं कर सकती, वो सजेस्ट कर सकते हैं उसमें चेंजेस करने के लिए। द लोकसभा मे और may not accept these changes. देखो लोकसभा के पास कितनी पावर है।
ठीक है, एक तो मनी रिलेटेड मैटर पे लॉ बनाने का राइट किसके पास है? लोकसभा के पास है। अब ये इसके बाद कहाँ जाता है? राज्यसभा में जाता है। राज्यसभा इसको रिजेक्ट नहीं कर सकती, फोर्टीन डेज तक डिले कर सकती है। राज्यसभा अगर उसमें चेंजेस सजेस्ट भी करती है तो लोकसभा चेंजेस कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती है, मतलब उन पर कोई बाउंडेशन नहीं होती है कि उन्हें उसमें चेंजेस करने ही करने हैं। ठीक है, फिर अल्टीमेटली वो जो लॉ है वो राज्यसभा को ऐसे ही मानना होता है। ठीक है, तो देखा आपने लोकसभा की कितनी पावर है। नंबर थर्ड पॉइंट, ठीक है, अब थर्ड पॉइंट क्या कह रहा है? Most importantly the Lok Sabha controls the council of ministers. Lok Sabha किसको कंट्रोल करती है? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को कंट्रोल करती है। Only a person who enjoys the support of majority of the members in Lok Sabha is appointed as the prime minister. मतलब लोकसभा में जिसके पास मेजॉरिटी ऑफ मेंबर का सपोर्ट है, ठीक है, अ, अगर हम अपने इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात करें, अगर 271 सीट्स जब तक हमारे प्राइम मिनिस्टर के पास है तभी तक प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर बने रहेंगे, अदरवाइज़ क्या होगा, उनकी गवर्नमेंट जो है वो ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, the majority of the Lok Sabha members say that they have no confidence in the council of the minister. ठीक है, इसका मतलब है कि जब लोकसभा के जो मेंबर्स होते हैं, ठीक है, वो कहते हैं कि जो सरकार बनी हुई है उनके आ, मतलब उन पर आ, उन पर एक प्रस्ताव लेकर आया जाता है, जैसे नो कॉन्फिडेंस कहा जाता है। जब लोकसभा में किसी आ, मतलब विपक्षी पार्टी को ऐसा लगता है ना कि सरकार के पास बहुमत नहीं है, मेजॉरिटी ऑफ वोट नहीं है, या सदन में सरकार अपना आ, जो ट्रस्ट है वो खो चुकी है, तब क्या होता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन लेके आया जाता है। ठीक है, और जब ये नो कॉन्फिडेंस मोशन लेकर आया जाता है तब क्या होता है, मिनिस्टर्स को इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर्स को क्विट करना पड़ता है। ठीक है, तो इस तरह से उनकी क्या होता है, सरकार गिर जाती है, उनके पास मेजोरिटी नहीं रहती। जब मेजोरिटी नहीं रहती है तो उनको क्विट करना पड़ता है। तो इस केस में भी, और ऐसा राज्यसभा में नहीं होता है, राज्यसभा के पास ये पावर नहीं है। तो लोकसभा Lok Sabha controls the council of ministers. Lok Sabha क्या करती है, मिनिस्टर्स को की काउंसिल को कंट्रोल करती है। जिसके पास मेजॉरिटी सपोर्ट होता है वही लोकसभा में प्राइम मिनिस्टर बन सकता है और वही अपनी कैबिनेट बना सकता है। जिस दिन ये सपोर्ट ख़त्म हो जाता है, जब ये मेजॉरिटी नहीं रहती है, तब क्या होता है कि वो सरकार नहीं बनती है और उस प्राइम मिनिस्टर को क्विट करना पड़ता है। तो आपने देखा कि कितनी आ, किस तरीके से लोकसभा जो है ज़्यादा पावरफुल है। तो कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है, why Lok Sabha is more powerful than Rajya Sabha, तब आपको यही जो है एक्सप्लेन करना है। अब बच्चों हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है दैट इज़ पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव। अब यहाँ पर वर्ड यूज़ हुआ है एग्जीक्यूटिव, मतलब अभी हमने देखा कि लॉ कैसे बनता है, ठीक है, लॉ बन गया, अब उस लॉ को एग्जीक्यूट करने का काम कौन करते हैं, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव उनको एग्जीक्यूट करने का काम करते हैं। इसमें प्रेसिडेंट भी आते हैं, ठीक है, इसमें आ, एम पीज़ आते हैं, इसमें प्राइम मिनिस्टर आते हैं, ये सब क्या कर रहे हैं, उस लॉ को एग्जीक्यूट करने का, उसको आ, मतलब प्रैक्टिकली उसको इम्प्लीमेंट करने का काम कौन करते हैं, एग्जीक्यूटिव्स ही करते हैं। जैसे ऑफिस मेमोरेंडम वाली स्टोरी में आपने देखा था, ठीक है। We found that the person who sign the document did not take the decision. जिसने साइन किया था क्या उसने वो डिसीजन लिया था? नहीं, उन्होंने वो डिसीजन नहीं लिया था। डिसीजन कहाँ लिया गया था? पार्लियामेंट में लिया गया था, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर ने उनको आ, मतलब प्राइम मिनिस्टर ने उसको डिक्लेयर करा था, ठीक है। He was the only executive the policy. वो क्या कर रहे थे, वो सिर्फ एग्जीक्यूट कर रहे थे उसको, है ना। He was only executing the policy decision taken by some someone else, किसी और ने वो डिसीजन लिया था। We noted that the role of the prime minister is prime minister in taking that decision, but we also know that he could not have taken that decision if he did not have support of from the Lok Sabha. हमने देखा था कि जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने उसको डिक्लेयर तो करा था, पर जब तक लोकसभा ने उसको सपोर्ट नहीं किया होता तो वो लॉ नहीं बनता, वो जो ऑफिस मेमोरेंडम है वो लीगली लोगों के लिए पब्लिकली इशू नहीं किया जा सकता था। In that sense in that sense he was only executing the wishes of the parliament. Parliament की विशेज़ को वो एग्जीक्यूट कर रहे थे। Thus At different levels of any government, we found functionaries who take day-to-day decisions but do not exercise supreme power on behalf of the people. All those functionaries are collectively known as executive. इन्हीं functionaries को हम क्या बोलते हैं? Executive बोलते हैं। They are called executive because they are in charge of the execution of the policies of the government. Government की policies को execute कराने वाले होते हैं, इसीलिए उन्हें हम executive बोलते हैं। Thus we can talk about the government, we usually mean the executive. ठीक है, तो गवर्नमेंट क्या होती है? एग्जीक्यूटिव होती है। ओके, अब पॉलिटिकल, अब इसमें जो एग्जीक्यूटिव होते हैं ना, कुछ पॉलिटिकल होते हैं, कुछ परमानेंट होते हैं। ये पॉलिटिकल और परमानेंट एग्जीक्यूटिव कौन होते हैं, अब हम ये समझेंगे। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव बच्चों वो होते हैं जो कि इलेक्ट होकर आते हैं लोगों के द्वारा, ठीक है, जिसमें पीएम, सीएम ये सब आते हैं, elected by the people for a specific period of time, एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए। देखो पॉलिटिकल वर्ड से ही समझ आ रहा है जो कि पॉलिटिकली इलेक्ट होकर आ रहे हैं, ठीक है, इलेक्ट होकर आ रहे हैं जिन्हें लोगों द्वारा चुना जा रहा है। इनका एक स्पेसिफिक टाइम होता है, जैसे कि पीएम एक एग्जीक्यूटिव है, सीएम एक एग्जीक्यूटिव है, इनका जो टाइम है पाँच साल के लिए होता है। कितना टाइम होता है इनका? पाँच साल के लिए होता है, परमानेंट नहीं होते हैं ये। और जैसे कि दूसरा, दूसरे टाइप के जो एग्जीक्यूटिव है वो है परमानेंट। कैसे हैं? परमानेंट। तो जैसे कि नाम ही बता रहा है परमानेंट, ये परमानेंट होते हैं, ये इलेक्ट नहीं होते हैं, ये अपॉइंट होते हैं। कैसे अपॉइंट होते हैं? ठीक है, ये इलेक्ट नहीं होते हैं, ये अपॉइंट होकर आते हैं। इसमें आते हैं हमारे सिविल सर्वेंट्स, ठीक है, सिविल सर्वेंट्स।
ठीक है, आईपीएस, आईआरएस, तो ये सब कैसे आते हैं? मेरिट के बेसिस पे आते हैं, एग्ज़ाम क्रैक करके आते हैं। तो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव कौन हो गए? जो हमारे पीएम सीएम होते हैं, जो कि लोगों के द्वारा चुने जाते हैं, ठीक है, इलेक्ट होकर आते हैं। और परमानेंट एग्जीक्यूटिव कौन हो गए? जो परमानेंट होते हैं, परमानेंट एग्जीक्यूटिव होते हैं, उनका कोई ऐसे स्पेसिफिक पीरियड नहीं होता, पाँच साल के लिए, छः साल के लिए नहीं होता, उनका लॉन्ग टर्म बेसिस पर आते हैं वो, ठीक है। और ये मेरिट के बेसिस पे आते हैं। किस बेसिस पे आते हैं? मेरिट के बेसिस पर अपॉइंट होते हैं। दोनों में डिफरेंस है, ये इलेक्ट होकर आते हैं पॉलिटिकल वाले।